हमारी इमानदार पार्टी है! ब्रश्टाचार बंद करके खूप पैसे बचाए और उस पैसे का आप लोगों को फाइदा पहंचा रहे हैं! पूरे पंजाब में जगेजे के महला क्लिनिक खुल रहे हैं! यहां भी खुले होंगे! बारा महला क्लिनिक! कौन कौन गया महलाग ले किस-किस ने देखे है फ्री दवाईयां मिलती है फ्री इलाज होता है अच्छे हैं कि नहीं है आज तक पंजाब में 75 साल में इतनी सरकारे आई इस पार्टी की भी आई किसी ने आपको इतनी सहुलियत नहीं जी तो दो साल के अंदर आपको मिलने लग गई अब पंजाब के स्कूल ठीक करने चालू कियें शानदार स्कूल बना रहे हैं पूरे पंजाब के अंदर बच्चों को पक्का करना चालू कियें जो बच्चे टंकियों पे चड़े रहते थे अब एक एक करके एक एक करके सारे बच्चों को पक्का करते जा रहे हैं नौकरी का पचास हजार से ज़्यादा बच्चों को मान साथ ने सरकारी नौकरी दिला गी अभी बगद मैं मानता हूँ अभी बहुत काम करने बाकी है पर अभी तो दो ही साल हुएं दो साल तो ज़ादा नहीं होते ना अभी दो साल हुएं दो साल में आपको लगने लग गया होगा कि हमने अच्छी सरकार चुनी है है कि नहीं है दो ही साल हुएं बाकी सारे काम भी करेंगे अभी बहुत सारे काम बाकी है मान साब को पता है क्या क्या काम करनी है ये चुनाव केंदर सरकार बनाने का चुनाव है मैं आप लोगों के बीच में आ जाया हूँ कि आपने पंजाब में तो हमारे हाथ मजबूत कर दिये अब ये 13 सीट दे दो लोकसभा में केंदर में भी हमारे हाथ मजबूत कर दो ताकि केंदर में जितने मसले हैं वो भी हम समधान कर ले इन्होंने पूरा ताना शाही कर रखी है इन लोगों ने पंजाब के साड़े आठ हजार करोड रुपए रोक लिए मोधी सरकार ने गाउं गाउं के अंदर सड़क बनाने थे उस पैसे से पूरे पंजाब में महला क्लिनिक खोलना था पंजाब के हक का पैसा था लेकिन ताना शाही करके मोधी सरकार ने वो पैसे रोक लिए अकेले मान साब लड़ रहे हैं मोधी सरकार से लेकिन अगर ये 13 MP जिता दोगे तो मान साब के 13 हाथ हो जाएंगे वो जाके लड़ेंगे मोधी सरकार से फिर मोधी सरकार की हिम्मत नहीं होगी आप लोगों के फंड रोकने की आज आप लोगों ने भगवंत मान सरकार बनाई कि ये अपनी विदानसभा में बैठके बिल पास करते हैं गवर्नर सारे बिल रोक लेता है ये तो पंजाब के लोगों की बेजती है पंजाब के लोगों का अपमान है गवर्नर की कैसे हिम्मत होती है कि वो आपकी विदानसभा में पास कियो है सारे कानून रोक ले आप ये 13 MP बना दो ये गवर्नर के घर के अंदर घुसके सारे विल पास करा के ले आएंगे और आज से दो साल पहले याद करो जब किसान दिल्ली की तरफ बड़े थे किसान अंदोलन के लिए यादे आप लोगों को हजारो हजारो किसान दिल्ली की तरफ गए थे मोधी सरकार ने इनको दिल्ली के अंदर नहीं घुसने दिया बॉडर पे रोक लिया सड़क पे कीले लगा दी बड़े बड़े बुल्डोजर लगा दिये इस बार ऐसा बटन दबाना मौधी जी को दिल्ली से बार कर देना इस वार है जा-स यह बदला लेने का टाइम आग्ए सबसे जादा पंजाब के किसान गए थे दिल्यक्यश पार पे इसब falar अपना बद़ला ले लिगखें कि नियों लो के चुप बैठोंगे इस बदला लेने का टाइम आ गया ताणा शा कर लिया, कर रखी है, इस ताना शाही को खतम करना है, इन्होंने सबस्ते नि इसलिए नहीं कि आध कि मैने ब्रष्टपायार किया है, कि 16 मर्ण को चुनाव एलान हूए, 21 मर्ण को मैर को गिरफटार कर लिया, केजरिवाल ने एक पैसे अब रेश्टाचार नहीं किया, मोदी जी ने डर के केजरिवाल को गिरफतार कर लिया, कि केजरिवाल पूरे देश में चला जाएगा, तो मेरी सीटे कम हो जाएगी, केजरिवाल को जेल में डाल दौ. और इनका हींकार देखो दोस्तो, इतना बढ़ गया, भगवान जगननाथ का सबसे बड़ा मंदर पूरी में है, उडिसा में पूरी में, इनका भगवान जगननाथ का मतलब जगत के नाथ, जगत के नाथ मतलब पूरे ब्रह्मांड के नाथ, पूरी स्रिष्टी के नाथ, पूरे स्रिष्टी का भगवान, संबित पैतरा का नम सुना है संबित पैतरा इनके BJP के प्रवक्ता है संबित पैतरा कहते है भगवान जगनाथ मोदी जी के भगत है इनको इतना हेंकार हो गया ये भगवान जगनाथ का भी को भी ये कहते हैं मोदी जी के भगत है बहगवान जगनात ये भगवान के उपर भी अपने आपको मानने लग गए और अभी थोड़े दिन पहले आपने पता नहीं, 3-4 इंटर्विजी दियें मोधी जी ने मोधी जी कहते हैं, मैं भगवान का अवतार हूं सुने थे अपने इंटर्व्यू वो कहते हैं मैं भगवान का अफ्तार हूं कितने लोग मानते हैं मोधी जी भगवान हैं ये थोड़े दिन में मंदिरों से भगवान की मूर्ति अटाके मोधी जी की मूर्ति लगा देंगे कहते हैं जो राम को लाएं हैं हम उनको लाएंगे अरे हमको भगवान राम लाएं हैं हम कहते हैं पृत्वी पे मैंने जनम लिया जै श्री राम जै श्री राम जै श्री राम ये कहते हैं मोदी जी भगवान को लाएं है ये कहते हैं मोदी जी राम को लाएं है अरे शरम कर लो यार इस पृत्वी की रचना मोधी जी ने किया इस ब्रह्मांड की रचना भगवान राम ने किया इस रिष्टी की रचना भगवान राम ने किया और तुम को इतना एंकार हो गया तुम कहते हो कि भगवान राम को मोधी जी लाएं इस बार 2014 में कहते थे मैं प्रधान सेवक हूँ 2019 में बोले मैं चौकिदार हूँ आज कह रहे हैं मैं भगवान का अवतार हूँ इस बार ऐसा बटन दबाना इनका हैंकार चूर चूर हो जाए ऐसा बटन दबाना ऐसा बटन दबाना और दोस्तों ये कहते हैं 400 सीट चाहिए 400 सीट चाहिए हमने पूछा क्यों चाहिए बोले मोदी जी कुछ बड़ा काम करना चाहते है हमने का क्या बड़ा काम करना चाहते है तो पता चला ये आपका रिजर्वेशन खतम करना चाहते है बच के रहना दोस्तों, आज आप लोगों को कहके जा रहा हूं, जब तक केजरिवाल जिंदा है, किसी की हिम्मत नहीं है, जो रिजर्वेशन खतम कर दे, आप लोगों का साथ चाहिए, लड़ रहा हूं मैं इन से, संघर्ष कर रहा हूं मैं इन से, किसी हालत में झाल झाल